Assalamualaikum everyone, welcome back to my YouTube channel Unani connect, myself Syeda Sama Moini. तो हमारा जो SAIDLA की टर्मिनोलॉजीज़ का लास्ट वीडियो था उसमें हमने पांच हमारे जो प्रोसीजर्स थे उनके बारे में पढ़ लिया था। और अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो पहले आप उस वीडियो को देखें ताकि आपको हमारा जो पैटर्न है पढ़ने का वो समझ में आ सके कि हम किस तरह से डेफिनेशंस को ईजी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है या नेक्स्ट जो हमारा टर्मिनोलॉजी है वो क्या टर्मिनोलॉजी है, वो है इज़ाबत। सिक्स्थ हमारी टर्मिनोलॉजी है इज़ाबत। इज़ाबत का मतलब होता है पिघलाना, ठीक है, मेल्टिंग, जिसे हम इंग्लिश में मेल्टिंग कहते हैं, इसे हम उर्दू में पिघलाना कहते हैं। तो इसके बारे में हम क्या, इसकी डेफिनेशन ये है, दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को हरारत के ज़ेर असर या हरारत के ज़रिए पिघलाने की ज़रूरत पेश आती है और इसी अमल को इज़ाबत कहते हैं, ठीक है। इस मकस-, इस अमल का जो मकसद होता है वो क्या होता है, दवा को साफ़ करना या फिर दो दवाओं, दवाएं आपस में अच्छी तरह मिल जाएं। और इसके जो एग्जाम्पल हैं वो क्या है, मोम, चर्बी, सोना, चांदी वगैरह, ठीक है। तो दवा साजी के दौरान, दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को हरारत के ज़ेर असर स्लैश ज़रिए पिघलाने की ज़रूरत पेश आती है। या तो ज़ेर असर लिखना है आपको या फिर ज़रिए लिखना है, ठीक है। इसी अमल को इज़ाबत कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है वो है तहमीज़। तहमीज़, तहमीज़ का मतलब होता है, अ, जो मतलब उसका लिटरल मीनिंग है वो है भूनने के, और इसे ये बना किससे है, हमीज़ वर्ड से बना है। अरबी में हमीज़ का मतलब होता है चना। किससे बना है, हमीज़ से, और हमीज़ का मतलब होता है चना। और इसके माने क्या होते हैं, भूनने के। तो दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को चने की तरह भूनने की ज़रूरत पेश आती है और इसी अमल को तहमीज़ कहते हैं। और जिस दवा के साथ ये अमल किया जाता है उसे मुहम्मिज़ या बिरिया कहते हैं। क्यों करते हैं हम ये अमल? ये अमल दवा की नमी को दूर करने के लिए या उसके अंदर की खामी को दूर करने के लिए किया जाता है। ज़ाहिर सी बात है हम जितने भी अमल कर रहे हैं वो उसकी कमी को दूर करने के लिए या उसे इस्तेमाल के लायक बनाने के लिए जितने भी हम अमल कर रहे हैं उनका जो मकसद है वो यही है कि या तो उसकी नमी दूर हो जाए या वो पाउडर बन जाए या, अ, वो खाने में आसान बन जाए, उसे पिघलाए, चाहे वो पिघलाया जाए, उसे भूना जाए, उसका सफ़ूफ बनाया जाए। तो हमारे जितने भी प्रोसीजर हैं उनका मेन मकसद क्या है कि हम उन्हें, उनकी खामियों को दूर करें, ठीक है। तो इसमें हम लिखेंगे दवा साजी के दौरान, ये मैं पूरा नहीं लिख रही, दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को चने की तरह भूनने की, ठीक है, यहाँ से लिख रही हूँ, चने की, ये आप खुद लिख लेना, तरह भूनने की ज़रूरत पेश आती है। और जिस दवा के साथ ये अमल किया जाता है उसे क्या कहते हैं, दवा को हम कहते हैं मुहम्मज़ सॉरी यहाँ पे जोई नहीं है, मुहम्मस है ये, ठीक है, या फिर बिरिया, ठीक है। नेक्स्ट हमारा जो है किस किस के साथ किया जाता है, तो ये अफ्यून के साथ और सुहागे के साथ किया जाता है। वैसे ये जो अमल है ये हम आगे और जो प्रोसीजर जब हम पढ़ेंगे इन्हें और डिटेल में तब हम इन्हें पढ़ेंगे कि किस दवा के साथ कैसे किया जाता है। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है या नेक्स्ट जो हमारी टर्मिनोलॉजी है, एट्थ टर्मिनोलॉजी, वो है तकलिया। अमल तकलिया क्या होता है? तल लेना या फिर फ्राइंग। इस अमल के अंदर क्या होता है, बाज़ औक़ात दवा दवाओं को दवा साजी के अंदर किसी रोगन के हमरा तलने की ज़रूरत पेश आती है और इसी अमल को अमल तकलिया कहते हैं। तो ये पूरा ना लिख के मैं क्या लिखूँगी, दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को किसी किसी ये जो पूरी लाइन है उसके लिए मैं गैप छोड़ रही हूँ, किसी रोगन के हमरा तलने की ज़रूरत पेश आती है। हमारा एक टेलीग्राम पे चैनल भी है unani connect करके, और एक हमारा ग्रुप भी है unani connect करके। तो आपको कोई भी अगर तकलीफ़ हो तो आप unani connect ग्रुप पर मैसेज कर सकते हैं, और इसके डिटेल्ड नोट्स जो हैं मैं वह टेलीग्राम चैनल पर हमारे डालूँगी, तो आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो किसी रोगन के हमरा तलने की ज़रूरत पेश आती है, ठीक है। इसी अम्ल को क्या कहते हैं, तकलिया के नाम से जाना जाता है। ये मैं नहीं लिख रही, ये आपके को खुद लिखना है। और जिस दवा के साथ हम ये अम्ल करेंगे उस दवा को हम कहेंगे मुकल्ली, मुकली या मुकल्ली, ठीक है। इस अमल का मकसद क्या क्या होता है, इसका मकसद होता है क़ुव्वत काबिज़ा को बढ़ाया जाए, उसकी के उसके अंदर जो क़ुव्वत, जो कब्ज़ की क़ुव्वत थी वो बढ़ाई जाए, और उसकी क़ुव्वत जाज़िबा जाज़िबा यानी कि एब्जॉर्प्शन पावर और उसकी कॉन्स्टिपेशन पावर जो है वो बढ़ाई जाए, रोकने की पावर, नॉट कॉन्स्टिपेशन प्रॉपरली, बल्कि उस दवा में जो किसी जैसे चीज़ को रोकने की पावर है उसे हम रोकें। नाइन्थ जो हमारा टॉपिक है उसे कहेंगे मुकली। नाइन्थ जो हमारा है वो है तहरीक। नाइन्थ इज़ तहरीक। तहरीक के माने क्या होते हैं, और तहरीक के माने होते हैं बर्निंग के, जलाकर कोयला कर लेना, ठीक है। एक तो होता है इतना जलाना कि वह चूने की तरह सफ़ेद हो जाए या राख बन जाए, उसे तकलीस कहते हैं। लेकिन यहाँ पर हम हैं तहरीक कर रहे हैं, यानी जलाकर कोयला कर लेना, जला कर कोयला कर लेना, ठीक है। इसे इंग्लिश में कहेंगे बर्निंग।
दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को किसकी तरह? कोयले की तरह स्याह कर, कर लिया जाता है और इसी अमल को अमल तहरीक कहते हैं। तो दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को कोयले की तरह स्याह यानी कि काला कर लिया जाता है। सेकंड पॉइंट है, इसी अमल को तहरीक कहते हैं, ठीक है। और जिस दवा के साथ ये अमल किया जाता है यानी कि इस तरह जली हुई दवा मुहर्रिक या सोख्ता कहलाती है। दवा को क्या कहेंगे? मुहर्रिक या सोख्ता। मसलन किसके साथ करते हैं हम? ये जो हम पुराने ज़माने में सांपों का इस्तेमाल होता था या केकड़ों का इस्तेमाल होता था, उन्हें हम इसी तरह से, ताकि उनके जितने भी बैक्टीरिया हैं वो किल हो जाएं, इस तरह से करते थे। और इस अमल का भी जो मकसद है वो यही है, क़ुव्वत काबिज़ा और क़ुव्वत जाज़िबा में इजाफ़ा हो सके, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है टेंथ, टेंथ हमारा है तकलीस, जो मैं अभी आपको बता रही थी कि चूने की तरह सफ़ेद कर लिया जाता है या राख कर लिया जाता है। ये किससे बना है? कलश से बना है और कलश के माने होते हैं चूने के, ठीक है। और इसके अंदर क्या कर लिया जाता है? राख कर लेना या जला लेना। इसमें और इसमें फ़र्क है, तहरीक में काला कर लिया जाता है और इसमें सफ़ेद कर लिया जाता है। दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को जलाकर जलाकर चूने की तरह सफ़ेद करने की ज़रूरत पेश आती है। इस तरह से भी लिख सकते हैं, ज़रूरत पेश आती है। और इस अमल को क्या कहते हैं हम? इस अमल को हम तकलीस कहते हैं। और जिस दवा के साथ ये अमल किया जाता है उस दवा को कहते हैं मुकल्लिस या फिर कुश्ता। दवा को क्या कहेंगे? मुकल्लिस या फिर कुश्ता, ठीक है। किसके साथ किया जाता है ये? हमारे जितने भी धातु होते हैं जैसे कि सोना, चांदी, फौलाद, ठीक है, फौलाद यानी लोहा, ठीक है, इन सब के साथ किया जाता है। इसका क्या फ़ायदा होता है? इसे हम ऐसी इस इससे करने से ये जो जितने भी धातु होते हैं जल्दी से हज़म हो जाते हैं, जिसे हम कहते हैं ज़ूद हज़म, जल्दी हज़म होने वाला। ये आपको मेरे डिटेल नोट्स में एक एक वर्ड मिल जाएगा, आप टेलीग्राम से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तक़सील, तग़सील के माने होते हैं, तग़सील लफ्ज़ गुस्ल से बना है और गुस्ल के माने होते हैं वॉशिंग के या बाथिंग के। यहाँ पे क्योंकि वॉशिंग वर्ड यूज़ करना ज़्यादा प्रॉपर रहेगा कि हम उन्हें साफ़ कर रहे हैं, ठीक है, धोकर साफ़ कर रहे हैं। दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को धोने की ज़रूरत पेश आती है, धोने की ज़रूरत पेश आती है और इसी अमल को अमल तग़सील कहते हैं, ये भी मैं नहीं लिख रही। और धुली हुई दवा जो होती है उसे हम क्या कहते हैं, मग़सूल, ठीक है। इस अमल का मकसद क्या होता है, दवाओं को साफ़ करना और उनकी हिद्दत यानी कि उनके अंदर जो गर्मी है वो दूर हो जाए। इसके अं-, इसका एग्जाम्पल है लक मग़सूल, ये एक मादनी दवा है, इसके बारे में आप मुफरदात में पढ़ चुके होंगे या पढ़ेंगे। बारह है, बारहवां हमारा है तस्फिया। अमल तस्फिया लफ्ज़ सफाई से बना है, इसे हम इंग्लिश में बोलते हैं प्योरीफाइंग। या फिर अगर आपको मेरे टेलीग्राम पे जो मैं नोट्स बता रही हूँ बार बार वो नहीं लेने हैं तो आप हमारी जो बेस बुक है बयाज़ कबीर, इसका हिस्सा सौम दवा साजी, इसमें से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो अमल तस्फिया, दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को साफ़ करने की ज़रूरत पेश आती है, ज़रूरत पेश आती है, ये भी मैं नहीं लिख रही हूँ। और इस अमल को अमल तस्फिया के नाम से मौसूम करते हैं या जानते हैं। और साफ़ की हुई दवा मुसफ़्फ़ा कहलाती है। दवा क्या कहलाती है? मुसफ़्फ़ा। आप अगर नोट्स बनाएं, एक एक वर्ड लिखें, एक एक वर्ड लिखने से आपको चीज़ें देर तक याद रहेंगी, ठीक है, क्योंकि हम चीज़ों को रिपीट कर रहे हैं और रिपीट करने का मकसद यही है कि वो याद हो जाए। थर्टीन्थ जो हमारा है वो है अमले इत्फ़ा। अमले इत्फ़ा, अमले इत्फ़ा है बुझा देना। दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को गर्म किया जाता है और गर्म करके किसी सयाल के अमरा बुझा दिया जाता है और यही अमल अमले इत्फ़ा कहलाता है। दवा इसका मतलब होता है बुझा देना। दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात किसी दवा को गर्म करके किसी दवा को गर्म करके किसी सयाल के हमरा बुझा दिया जाता है।
और ये इसी अमल को अमल इत्फ़ा कहते हैं, ठीक है। और ये आम तौर पर किसके साथ किया जाता है? धात के साथ, यानी कि मेटल्स जो होते हैं उनके साथ किया जाता है। इस अमल से क्या होता है, धात के असरात जो होते हैं वो पानी में आ जाते हैं। इसका एग्जाम्पल है आब अहन ताब। आब अहन यानी पानी, गर्म पानी, किसका? लोहे का गर्म पानी। नेक्स्ट है हमारा फिफ्टींथ सॉरी फोर्टीन्थ तदहीन यानी कि ऑयलिंग, चर्ब करना भी बोलते हैं इसे। इसके अंदर क्या करते हैं, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। इसके अंदर क्या करते हैं हम दवाओं को जब हम उनकी गोलियां बनाते हैं या हम उन्हें चाहते हैं कि वो और हाजिम हो जाएं, ख़ास तौर पर हमारे जो हलैला जात होते हैं, हलैला, बलैला और आंवला, उनके साथ हम ये अमल करते हैं। इसमें क्या करते हैं, हम किसी भी दवा का पाउडर लेते हैं, हलैला जात का पाउडर लेते हैं, उसके बाद अपने हाथों के अंदर हम रोगन लगा लेते हैं और फिर उन रोगन से जो हमारी जो दवा होती है उसे चर्ब करते हैं। तो दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को किसी रोगन के हमरा चर्ब करने की ज़रूरत पेश आती है और इस अमल को अमल तदहीन कहते हैं, ठीक है। त्रिफला के साथ ये ज़्यादा किया जाता है, हलैला, बलैला और आंवला, ये त्रिफला होते हैं, ठीक है। दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात दवाओं को किसी रोगन के हमरा दवा साजी के दौरान बाज़ औक़ात किसी दवा को किसी रोगन के हमरा चर्ब करने की ज़रूरत पेश आती है और इसी अमल को अमल तदहीन कहते हैं। किसके साथ करते हैं हम? त्रिफला के साथ करते हैं। और इस अमल का मकसद होता है दवा की खुश्की को दूर करना। इसी के साथ आज का हमारा टॉपिक जो है वो पूरा होता है। I hope कि आपको मेरा वीडियो और मेरा चैनल पसंद आया होगा। आखिर में मैं बस यही कहना चाहूँगी कि जो हमारे फ़िलिस्तीन के मुसलमान भाई बहन हैं वो बहुत मुश्किलात में हैं, आप सभी लोग उनके लिए दुआ करें और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। Thank you.